अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपके साथ Ashir Rehman। हमने एक किताब शुरू की है जिसका नाम है आस, जिसकी मुसन्निफ़ हैं असमा तारिक साहिबा। तो गुज़िश्ता चैप्टर था हमारा बिछड़ा कुछ इस अदा से। चलिए अपना आज का चैप्टर शुरू करते हैं जिसका उन्वान है नाकामी कामयाबी की कुंजी है। कहा जाता है कि जब एडिसन ने बल्ब बनाना चाहा तो नौ नौ सौ निन्यानवे कोशिशें नाकाम गईं और एक हज़ारवीं दफ़ा बन गया। इसने जब इससे जब पूछा गया कि आपने नौ सौ निन्यानवे नाकाम तरीकों के बाद एक हज़ारवीं बार सही बल्ब बनाया और वो कामयाब तरीका ईजाद किया जिससे बल्ब बनाया जा सकता है, तो एडिसन ने कहा, नहीं, मैंने ने नाकामी नहीं बल्कि नौ सौ निन्यानवे वो तरीके ईजाद किए हैं जिनसे बल्ब नहीं बनाया जा सकता, और एक हज़ारवीं बार वो तरीका ईजाद किया जिससे बल्ब बनाया जा सकता है, और वो तरीका तभी मिला जब मैं नौ सौ निन्यानवे तरीके ढूंढ चुका था जिनसे बल्ब नहीं बनाया जा सकता। नाकामी एक ऐसी शय है जिसे हर कोई बला समझता है और उससे दूर भागता है। ये एक फितरी बात भी है। इंसान हमेशा से ही कामयाबी का ख्वाहिशमंद रहा है, इसे इसकी तलब रही रही है। नाकामी उसे कभी पसंद नहीं आई। वैसे भी नाकामी को कौन पसंद कर सकता है। यही वजह है कि वो हमेशा से कोशिश करता है कि वो ऐसी बातों और चीज़ों से दूर रहे जो नाकामी की वजह बने। इस बात की वजाहत एक मशहूर मकौले से की जा सकती है कि अगर आपने अपना मुस्तकबिल मुस्तकबिल बदलना है तो अपनी आदत बदलें और बदलना भी चाहिए, तो अपनी सोच को बेहतर करें और इसके लिए इर्द गिर्द के माहौल को बेहतर बनाएं, क्योंकि जैसा माहौल होता है वैसी ही इंसान की सोच होती है। अच्छे और मुस्बत माहौल में रहने वालों की सोच भी अच्छी और मुस्बत होगी और इसी तरह इनकी आदत भी और इसी तरह इनकी आदत भी नाकामी भरी हो सकती हैं, तकलीफ़ देह हो सकती हैं, मगर यही नाकामी है जो कामयाबी की तरफ गामज़न करती है। नाकामी से कामयाबी तक जाने का रास्ता ही है जो आपको कामयाबी के लिए तैयार करता है और इसके काबिल बनाता है। नाकामी आपके आपको वो कुछ सिखाती है जो आप आम तौर पर नहीं सीख सकते। ज़िंदगी में कई बार ऐसा होता है कि आपको बेशुमार नाकामियों का सामना रहता है, मगर जब आप उन नाकामियों का मुकाबला करते हैं तो आप ना सिर्फ बहुत कुछ सीखते हैं बल्कि कामयाबी को भी अपना कदम चूमने पर मजबूर करते हैं। सफ़र का आगाज़ कीजिए, आहिस्ता आहिस्ता और मुस्तकिल कदमों के साथ मंजिल की जानिब बढ़ते रहिए। ये सोचिए बगैर के कि दूसरे क्या कर रहे हैं, वो कहाँ चले जा रहे हैं और मैं कहाँ हूँ। रास्ते में आने वाली रुकावटों और नाकामियों से सीख कर आगे बढ़ते जाएं। हाँ, मैं मानती हूँ कि आपका आपको नाकामी के बाद दुख ज़रूर होता है। बाज़ औक़ात रो लीजिए जितना रोना है। रो लीजिए, मगर रोने के बाद फिर से उठिए और सफ़र पर चल पड़े। नई कोशिशों के साथ और हिम्मत के साथ मंजिल दूर है, मगर मिलेगी ज़रूर। नाकामी आपको बहुत कुछ सिखाती है। नाकामी सहने के बाद आपको पता चलता है कि कौन सा तरीका कार सही रहेगा और कौन सा नहीं। फिर आपके लिए आसान हो जाता है दुरुस्त रास्ते का मुंतखब करना। कोई भी कामयाबी आखिर, आखिरी नहीं होती और इसी तरह कोई भी नाकामी हमेशा के लिए नहीं होती। ये एक सफ़र है जो कामयाबी और नाकामियों पर मुश्तमिल है और इस सफ़र में चीज़ अहमियत रखती हैं। वो हिम्मत और हौसला जिसकी बदौलत आप मैदान में जमे रहते हैं और मुकाबला करते हैं, यह मुकाबला अगर ख़ुद के साथ अपनी बेहतरी और तरक्की के साथ हो तो कामयाब रहता है। सीखने को बहुत कुछ मिलता है। अक्सर हालात से दिल बर्दाश्ता होकर हम खुद को, खुद का दूसरों से मुकाबला करने लग जाते हैं। फिर गिले शिकवे होते हैं। फ़लाँ ने भी तो मेरे साथ सफ़र शुरू किया, मगर फ़लाँ मुझसे आगे कैसे निकल गया? ज़रूर किसी दो नंबरी का नतीजा है। ये निज़ाम ही ऐसा है। हम ये नहीं करते कि देखें कि फ़लाँ ने कैसे ये कामयाबी हासिल की, कितनी मेहनत की और हम से कहाँ गलती हुई। हमें उसे समझना चाहिए और सबक से और इससे सबक सीख कर आगे बढ़ना चाहिए। दूसरों की कामयाबियों पर घुलने से तकलीफ़ और परेशानी के सिवा कुछ नहीं मिलता। इससे बेहतर है अपनी मेहनत बढ़, बढ़ाई जाए और कोशिश दुगनी कर दी जाए। और एक अंग्रेज़ लीडर का कहना है कि कोई कामयाबी आखिरी नहीं होती और ना ही कोई नाकामी जानलेवा है। ये हिम्मत है जो अहमियत की हामिल है। पालो का कहना है कि अपने ख्वाबों की पहचानें और उनके लिए लड़ें। आपको पता होना चाहिए कि आपकी ज़िंदगी से क्या आपको ज़िंदगी से क्या चाहिए और इसकी खोज लगाएँ। कुछ भी आपके ख्वाबों को हकीकत बनने से नहीं रोक सकता, सिवाय नाकामी के डर के। नाकामी का खौफ सबसे बड़ी बीमारी है जो कुछ करने नहीं देती, आगे बढ़ने नहीं देती और इस खौफ से निजात सिर्फ़ आप खुद ही हासिल कर सकते। बार बार मैदान में कूद कर हार और जीत से बेपरवाह होकर मुसलसल मेहनत और कोशिश जब आपकी निगहबान होगी तो कोई चाह कर भी आपको हरासा नहीं कर सकता। नाकामी एक मौका है कि कैसे अगली बार उससे भी और ज़्यादा बेहतर अंदाज में आगे बढ़ना है और कोशिश करनी है। ये नाकामियाँ वही हैं जो इंसान को बनाती हैं। हर कामयाब शख्स के पीछे बेशुमार नाकामियाँ होती हैं और यही उसकी कामयाबी की वजह बनती हैं। और जी, हमारा आज का चैप्टर हुआ मुकम्मल। इंशाअल्लाह हम कल फिर आपसे मिलते हैं। तब तक अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।